नमस्कार दोस्तों स्वाकत एक बार फिर से आपका उतराखंड ओनलाइन स्टेडी में दोस्तों इससे पहले हमने वर्ण विचार अध्याए में तीनों वीडियों में वर्ण विचार से संबन्दी जितने भी फैक्ट थे और जितना भी गहन अध्यन था पूर्ण किया उन तीनों वीडियों से निकल कर जो भी तथ्या आज निकल के आये हैं उन पर करेंगे आज चर्चा चलिए सुरात करते हैं नमबर एक क्वेशन से नमबर एक क्वेशन आपका ताड़न जाद बिंजनों की संख्या कितनी होती है ताड़न जाद बिंजन दुगिण बिंजन को ही कहा गया है इसका उपनाम ही ताड़न जात है इसको हम दुगिण बिंजन या उचिप्त बिंजन भी कहते हैं तो इनकी संक्याद दो है डह और डह को ही ताड़नजाद बेंजन कहते हैं नेक्स है आपका काकल्य बेंजन का उपनाम क्या है तो दोस्तों काकल्य बेंजन स्वर्यंत्रिय बेंजन को कहा जाता है और जो है आपका बेंजन में काकले बेंजन स्वर यंत्रिय बेंजन को कहा जाता है नमबर तीन है अर्द स्वर कितने होते हैं तो इसका सही अंसर है आपका दो होते हैं अर्द स्वर यह और वा इनको संगर सीन बेंजन भी कहते हैं जो कि आपके अंतस्त के अंतरगाद आते हैं अंतस्त बेंजनों की संक्या आपकी चार होती है यर ल वा नेक्स्ट क्योशन है जीवा या जीव में कमपन होलने के कारण प्रकमपित बेंजन किसे कहते हैं प्रकम्पित यानि अगर हम जीवा से किसी बेंजन का उचारण करते हैं तो कमपन होता है तो वह आपका ल, दोस्तों इसका उपनाम है आपका लुन्ठित, लुन्ठित बेंजन भी हम इसको कह सकते हैं, लुन्ठित का मतलब होता है मुल्डा, नेक्स है आपका, अब ब्रन्स म स्वलों की संक्या ओट थी के और और अई सवरू बाद में जोड़े गए तो इस तरह से यह ॥ैवशन हमारा है है कि अब ब्रंस में की संक्या कितनी थी फी हय और यद Hm संदी संक्या कितनी होती संदी us what किimm contain सहात होती है उच्चारण और कालमान के आधर पर हमने स्वरों को दो भागों में बाटा था मूल स्वर और संदी स्वर दोस्तों मूल स्वर आपके चार होते हैं औ, ई, उ, और री और संदी स्वरों की संक्या होती है साथ संदी स्वर बहुत स्वर होते हैं जिनके बारे में हमें उसका उद्गम का ज्यान हो या जिसके हम सारतक खंड कर सकते हैं इनी संदी स्वरों को दोस्तों हमने दो भागों में बांड दिया था एक आपका मूल स्वर हो गया था स्वरी आपका दीर्ग स्वर हो गया था तो A मिलकर बनेगा O से, इसी तरह से दीर की स्वर, दुसरा आपका बड़ी E होगा, E पलस E से मिलकर बड़ी E बनेगा, और next होगा आपका O, जो O पलस O से मिलकर बनेगा, तो दीर स्वरों की संक्या, संदी स्वर में कितनी हो गई थी? दीर की स्वरों की संक्या आपकी तीन हो गई थी, तीन हो गई थे आपके दीर की स्वर, और इसमें से बचे अब चार जो होगी होंगे आपके संयुक्त स्वर, संयुक्त स्वर में आपके असमान स्वरों से मिलकर बनेगे, उसमें A, I, O, और O, तो चार और तीन मिलकर दोनों ह हो जाते हैं साथ तो इस तरह से दीरुषरों की शंक्या कितनी हो जाती है और फ्लुत स्वर जिसको हम तरह मात्रिक स्वर भी कहते हैं जैसे हमने सब्द लिखा राम तो इस तरह बीच में लगने वाला S तरह का S टाइप का जो आपका जिन होता है उसको हम आउगरा कहते हैं नेक्स है पूर्ण ब्रिस्तित स्वर कौन कौन से होते हैं तो इसमें A और I होते हैं आपके पूर्ण ब्रिस्तित स्वर इसी तरह से उधासीन स्वर किसे कहते हैं न्यूट्रल स्वर जो होता है आ को बोलते हैं इसी तरह से कोमल स्वर कौन से होते हैं और आ कोमल के बाद जैसे कठोर स्वर इसमें चोटा यी बड़ा यी को कठोर स्वर कहते हैं आपका अल्प विर्ताकार स्वर भी होते हैं विर्ताकार स्वर कितने होते हैं मुखा किर्तिक आतर पर अगर आपके ओस्ट विर्त हो जाते हैं तो उसे विर्ताकार स्वर कहते हैं उ पूर्ण बिर्ताकार स्वर दो होते हैं आपके उ और उ और बचे दो आपके ओ और ओ को अल्प यानि थोड़ा सा इसमें आपके उस्थ ब्रित होते हैं तो ओ और ओ अल्प बिर्ताकार और उ और उ पूर्ण बिर्ताकार स्वर होते हैं एक होता है पूर्ण स्वर किसे कहते हैं तो री को ही पूर्ण स्वर कहा गया है री को पूर्ण स्वर कहते हैं next AI स्वर का उच्चारण इस्तान कौन सा है तो इसमें हमने आपके दूसरे वीडियो में बात कर चुके थे तो इसमें AI और स्वर है आपका कंठ तालू यानि इसका उचारण स्तार कंठ और तालू दोनों से है अगला क्वेशन है मुखा किर्थी के आदार पर मुख अधिक कुलता है वह सर क्या कहलाते है मुखा किर्थी के आदार पर जब मुख अधिक कुलता है तो वह सर क्या कहलाते है तो आपके मुखा करते के आदर वो स्वर क्या कहलाते हैं तो ये आपके वीविर्थ स्वर कहलाते हैं जिसमें वीविर्थ स्वर में आपका एक ही स्वर आता है आ स्वर मुखा करते के आदर पर स्वरों को हम चार भगों में बाड़ते हैं जिसमें आपका विविर्थ अधिक मुख खुलता है तो उसे विविर्थ स्वर बोला गया जो कि A है अगला question है जीवा के आदार पर मद्य स्वर कौन सा है दोस्तों जीवा के आदार पर हम स्वरों को तीन भगों में बाढ़ते हैं अग्र स्वर मद्य स्वर और पस्वर जो मद्य स्वर आपका वह A है तो जीवा के आदार पर मद्य स्वर कौन सा होगा अगला question है सभी स्वर होते हैं सभी स्वर क्या होते हैं तो दोस्तों ये स्वर के बारे में हम चर्चा जब कर रहे हैं तो उसमें हमने बताया था आपको कि सभी स्वर क्या होते हैं अलप्राण होते हैं और सगोष होते हैं next one बिच्चेद हम पूर्ण कर चुके थे उसमें भी हमने एचर्चा करी थी किस तरह से हमने वर्ण का बिछेत करना है वर्ण को तोड़ना किस परकार से है ताकि आने वाले जो नेक्स चैप्टर होंगे आपके वर्तनी सुद्धी में उसमें हमें इसकी बहुत जादा मदद मिलने वाली है तो एक सब्द लिया हमने सनलगन सलगन सब्द का बिछेत किस तरह से करेंगे सलगन सब्द सब्द और आ से मिलकर शओ बना है अब दोस्तों सा के उपर लगा हुआ है आपका अनुश्वार तो अनुश्वार हमेशा म में गिना जाता है तो अब अनुस्वार की बारी आएगी तो अनुस्वार म, हलंत और फिर लगन, ल, और आ से मिलकर ल बना है फिर ग, ग, आदा है तो आदा ही आएगा और फिर न, आदा और आ, तो इस तरह से हम सलगन का विछेत करेंगे इसमें नोट करने वाली बात यहा है, यह, र, ल, व, में अनुस्वार का मतलब हमेशा म, से होता है, जो हमारे पंचमाक्छर होते है अगला है आपका उच्चारण, कालमान या मातरा के अदर पर स्वरों की संक्या कितनी होती है तो यह भी हम बता चुके थे आपको पहले ही वीडियो में कि दो परकार के होते हैं आपके, एक लगुश्वर होता है और एक अपका गुरुश्वर नेक्स है मौकिक रूप से भासा की सबसे चोटी एकाई कौन सी है तो ये धोनी है या मौकिक रूप से भासा की सबसे चोटी एकाई धोनी होगी और वहीं लिखित रूप से भासा की सबसे चोटी एकाई वर्ण होगे अगला question है हिंदी वर्ण माला में मात्राओं की संक्या कितनी होती है हिंदी वर्ण माला में मात्राओं की संक्या होती है दस जिसमें आ को नहीं गिना जाता आ मात्रा भी हिन होता है तो धन्यवा दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना बोलें